खबर Dehradun से ही आपको बता रहे हैं, जहां खेल महाकुंभ में रिकॉर्ड तोड़ने पर इनाम मिलेगा। रिकॉर्ड तोड़ने पर एक लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। सबसे ज्यादा पदक जीतने पर सी एम ट्रॉफी दी जाएगी। जनपद के जिलाधिकारियों को भी सी एम ट्रॉफी दी जाएगी। खेल महाकुंभ में रिकॉर्ड जो तोड़ेगा उसे एक लाख रुपए बतौर इनाम दिया जाएगा और सबसे ज्यादा जो पदक जीतेगा उसे सी एम ट्रॉफी मिलेगी। तो खेल को प्रोत्साहित करने के लिए युवा जो जो खेल की तरफ रुचि रखते हैं उन्हें और भी आगे बढ़ाने के लिए अलग अलग तरीके की कोशिशें होती रहती हैं। और उत्तराखंड में विशेष तौर पर हम देखें तो खेल महाकुंभ में रुचि लें युवा और किस तरीके से उन्हें और प्रोत्साहित किया जा सके, ये और भी अच्छी कोशिश है। एक लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा रिकॉर्ड तोड़ने पर और सबसे ज़्यादा पदक अगर कोई जीतता है तो सी एम ट्रॉफी उसे दी जाएगी। हमारे सहयोगी सोनू बने हुए हैं खेलों को आ, आ, आगे बढ़ाने के लिए, युवाओं को आगे बढ़ाने के लिए जो खेल जगत से जुड़े हुए हैं, अच्छी कोशिशें हो रही हैं और अब इनाम भी रखे गए हैं और एक सी एम ट्रॉफी भी रखी गई है। जो सबसे ज़्यादा पदक जीतेगा उसे सी एम ट्रॉफी भी दी जाएगी। युवाओं में कितना उत्साह है खेल को लेकर और इन इस एक लाख की इनाम की राशि को पाने को लेकर जी तोड़ मेहनत कर रहे होंगे युवा।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं पारुल आप, क्योंकि जिस तरह से राज्य सरकार लगातार हर संभव प्रयास कर रही है कि खेलों को कैसे प्रोत्साहित किया जा सकता है, खिलाड़ियों को कैसे प्रोत्साहित किया जा सकता है, खेलों को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, क्योंकि आने वाले समय में उत्तराखंड में राष्ट्रीय खेलों का भी आयोजन होना है और उत्तराखंड राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करने जा रहा है, ये तय हो चुका है और सिर्फ इसकी तिथि की घोषणा होना बाकी है। और जो हमें विभागीय सूत्रों से जानकारी मिल रही है, नवंबर में इसकी तिथि घोषित हो सकती है, नवंबर की शुरुआत में। तो उससे पहले की ये तैयारी है, क्योंकि खेल महाकुंभ का चार अक्टूबर को शुभारंभ हो रहा है और ऐसे में न सिर्फ खिलाड़ियों को बल्कि उन जनपद के जिलाधिकारियों को भी एक तरीके से कहें ये प्रोत्साहित करने के लिए प्रावधान किए जा रहे हैं कि जिस जनपद के खिलाड़ी सबसे ज्यादा पदक जीतेंगे उस जनपद के जिलाधिकारी को, डी एम को सी एम ट्रॉफी से नवाजा जाएगा और जो राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़े तोड़ेगा खिलाड़ी उसको भी एक लाख का नगद इनाम दिया जाएगा। तो ये प्रयास किए जा रहे हैं, ये कोशिश की जा रही है और ये प्रोत्साहित करने की दिशा में एक नया कदम हम कह सकते हैं कि विभाग के स्तर पर उठाया जा रहा है। और इसमें जो खिलाड़ियों की जो आयु सीमा है उसमें भी कुछ प्रावधान किए गए हैं, क्योंकि खेल महाकुंभ एक तरीके से सेमीफाइनल के तौर पर हम राष्ट्रीय खेलों के आयोजन को देख सकते हैं। और ये कोशिश की जा रही है कि उत्तराखंड के ग्रामीण क्षेत्रों से लेकर ब्लॉक, जनपद और राज्य स्तर तक के जो अलग अलग प्रतिभाओं में प्रतिभा करने वाले खिलाड़ी हैं वो ज्यादा से ज्यादा राष्ट्रीय खेलों में गोल्ड मेडल प्राप्त कर सकें और उसी की रणनीति के तहत हम इसको देख सकते हैं।
बिल्कुल, तो खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए वो युवा जो खेल जगत में अपने आगे कदम बढ़ाना चाहते हैं, अच्छी कोशिशें हो रही हैं। और न केवल उन्हें आर्थिक मदद भी मिल सकेगी अगर जो रिकॉर्ड तोड़ मेहनत करते हैं, और सीएम ट्रॉफी भी मिलेगी, बल्कि आगे के लिए भी खेल जगत में उनके रास्ते खुलेंगे। मैं लौटूंगी सोनू अगली खबर पर आपसे जानकारी लेकर।